नमस्कार मेरे मित्रों, मैं ankit-TheKesharwani आपका अपने इस YouTube channel ankit-TheKesharwani में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगस्त महीने की शुरुआत हो गई है और इस वीडियो में मैं आपको दो अनाउंसमेंट के बारे में बताने जा रहा हूं, दो नई जानकारी के बारे में बताने जा रहा हूं जो आपका जानना जरूरी है। तो चलिए पहले जानकारी की बात करते हैं, पहले अनाउंसमेंट की बात करते हैं कि जैसा कि आपको पता है कि modicare का बिजनेस हर महीने की लास्ट तारीख को ख़त्म हो जाता है, लेकिन modicare हर महीने आपको एक फैसिलिटी देता है, एक फीचर देता है कि जब भी हर महीने की एक तारीख को नया महीना स्टार्ट होता है तो modicare एक ऑप्शन आपको और देता है जिसके माध्यम से आप पिछले मंथ की बिलिंग कर सकते हैं। हो सकता है किसी कारणवश या गलती से आपने कोई टारगेट मिस कर दिया हो, आपका डायरेक्टर क्वालिफिकेशन रुक गया हो या एक्स वाई जेड रीजन से अगर कोई भी आपका टारगेट रुक जाता है तो हर महीने की एक तारीख, मतलब आज अगर एक अगस्त की भी बात करूं तो एक अगस्त को आपके पास मौका है पिछले महीने में बिलिंग करने का। इसके लिए आपको करना क्या होगा, जब भी आप बिलिंग करने जाते हैं ऑनलाइन के माध्यम से या डीपी के माध्यम से तो वहां पे दो ऑप्शन दिखाएगा, current month and last month. अगर आप अपनी बिलिंग लास्ट मंथ में कराना चाहते हैं, उसका बिजनेस, उसका जीपीवी, उसका पीवी आप लास्ट मंथ में काउंट कराना चाहते हैं तो आपको लास्ट मंथ सेलेक्ट करना है और आपको अपना ऑर्डर प्लेस कर देना है। इससे आपको बेनिफिट क्या होगा, कोई भी टारगेट अगर आपका रुक गया तो वो पिछले महीने के जीपीवी में एडजस्ट हो जाएगा। एक चीज़ याद रखिएगा। और दूसरा सबसे बड़ा फायदा आपको यहाँ पे क्या मिल सकता है, जब आप एक तारीख को पिछले महीने की बिलिंग लगा रहे हो तो सबसे अच्छी बात यह कि आप रिपर्चेस प्रोग्राम भी लगा सकते हो जो modicare ने करंट मंथ में निकाला हुआ है। मतलब अगस्त महीने में जो भी रिपर्चेस प्रोग्राम निकाला हुआ है तो पिछले महीने की बिलिंग करते वक्त आप उस ऑफर को लगा सकते हैं। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, एक चीज़ ये आपको याद रखनी है कि ये जो आप बिलिंग काटे हो ये लॉयल्टी में नहीं काउंट होगा, लॉयल्टी में नहीं काउंट होगा, सिर्फ आपके जीपीवी में काउंट होगा। किसी भी तरह का लॉयल्टी बेनिफिट्स आपको नहीं मिलने वाला है। जो भी आप बिजनेस या जो भी आप शॉपिंग एक तारीख को करोगे पिछले महीने के लिए। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्या ये बात आपको पता थी कि एक तारीख को आप पिछले महीने की भी शॉपिंग कर सकते हैं। चलिए दूसरे इंफॉर्मेशन की बात करते हैं जो modicare ने जब Sameer Modi global plan launch हुआ था तो उसी के साथ अनाउंसमेंट किया था और मैं 100% गारंटी देता हूं कि आप लोगों को ये बात नहीं पता होगी जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। और आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में क्या आपको पता थी या नहीं पता थी। देखिए, पुराने modi care के प्लान में क्या होता था कि जो भी एक बार आप टाइटल अचीव कर लेते थे, चाहे डायरेक्टर हो, चाहे सीनियर डायरेक्टर हो, प्लेटिनम डायरेक्टर हो, कोई भी रैंक अगर आप एक बार अचीव कर लेते थे तो वो रैंक की वैलिडिटी लाइफ टाइम होती थी। मतलब एक बार डायरेक्टर बन गए तो पूरे जीवन काल में अगर आपकी modi care आईडी एक्टिवेट है तो पूरे जीवन काल में आपकी रैंक डायरेक्टर ही मानी जाएगी। लेकिन जब से समीर मोदी ग्लोबल प्लान आया हुआ है, कंपनी ने इस रैंक की जो वैलिडिटी है उसमें बदलाव किया है, जो काफ़ी लोगों को नहीं पता। कंपनी के नए प्लान के अकॉर्डिंग कंपनी आपको क्या कह रही है, जो अगस्त महीने में लागू होता है, कि जिस भी रैंक को आप हासिल कर चुके हो वो लाइफ टाइम अब परमिट नहीं होगा, उसकी वैलिडिटी लाइफ टाइम नहीं होगी। हर रैंक की वैलिडिटी दो साल होगी। अगर आप डायरेक्टर हैं और अगले दो साल तक आपकी रैंक चेंज नहीं होती है या अगले दो साल तक आप नॉन क्वालिफाइड डायरेक्टर हो गए किसी वजह से, तो दो साल बाद वो रैंक आपकी घट जाएगी। तो आप जो भी रैंक हर महीने हासिल करते हैं, डायरेक्टर से आप सीनियर डायरेक्टर बन जाते हैं या प्लेटिनम डायरेक्टर बन जाते हैं, और बाय डिफॉल्ट उस रैंक की वैलिडिटी दो साल होने वाली है। अगर आप रैंक अप कर जाते हैं तो फिर से नई वैलिडिटी स्टार्ट हो जाएगी। तो दूसरा अनाउंसमेंट क्या था, जो आपकी रैंक है उसकी वैलिडिटी लाइफ टाइम नहीं रही है, अब ये दो साल की रही है और इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। दो साल के अंदर आपकी रैंक अप हो जाएगी या आप फिर से डायरेक्टर क्वालिफाई कर ले गए। मान लीजिए आपने पहले महीने डायरेक्टर क्वालिफाई किया और दसवें महीने डायरेक्टर क्वालिफाई किया, नौ महीने आप डायरेक्टर क्वालिफाई नहीं हुए, तो दसवें महीने जैसे ही डायरेक्टर क्वालिफाई करेंगे तो आपकी वैलिडिटी फिर से दो साल बन जाएगी। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। जस्ट फॉर द इंफॉर्मेशन मैंने आपको ये बात शेयर की है ताकि आपको पता चल जाए कि लाइफ टाइम वाला कॉन्सेप्ट हट गया है। तो ये दो इन्फॉर्मेशन अगस्त महीने में लागू होते हैं जो मुझे लगता था आपका जानना जरूरी है। बाकी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोनों जानकारी में आपको सबसे ज़्यादा क्या अच्छा लगा, क्या आपको ये दोनों बातें पता थी या नहीं पता थी। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि modi care से जुड़ी सटीक जानकारी आपको सिर्फ इसी चैनल पे मिलती है। तो हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।